वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर की रैंक हासिल करने पर पूनम चौहान का कोंडल में हुआ सम्मान। बेटियाँ किसी भी कार्य में बेटों से कम नहीं है। पूनम चौहान। वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर की रैंक हासिल करने वाली पलवल जिले के गांव औरंगाबाद की बेटी पूनम चौहान का हथीन खंड के गांव कोंडल में पहुंचने पर भव्य स्वागत किया गया। ग्रामीणों ने पूनम चौहान का गांव में पहुंचने पर फूल मालाओं से व ढोल नगाड़े के साथ जोरदार स्वागत किया। गौरतलब है कि औरंगाबाद निवासी बाबूराम की बेटी पूनम चौहान ने हाल ही में वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर का रैंक हासिल कर गांव व पलवल जिले का नाम रोशन किया है। उनके द्वारा फ्लाइंग ऑफिसर रैंक हासिल करने पर भी हथीन के गांव कोंडल में पहुंचने पर ग्रामीणों ने भव्य स्वागत किया। इस अवसर पर गांव की महिलाओं ने भी पूनम चौहान को शॉल उड़ाकर व गले में फूल माला डालकर सम्मानित किया। पूनम चौहान की इस उपलब्धि पर कोंडल गांव के लोगों ने बेटी को गले लगाया और कहा कि पूनम चौहान की तरह घर घर में इस तरह की बेटियां देश का नाम रोशन करने के लिए आगे आएं। पूनम चौहान ने अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता को दिया है। उन्होंने समाज के लोगों से आह्वान किया कि बेटियां देश व समाज पर बोझ नहीं है, बल्कि बेटियों को यदि हौसला मिले तो बेटियां बेटों से किसी भी कार्य में पीछे नहीं है। गांव कोंडल में बुजुर्ग मास्टर उदयचंद ने कहा कि बेटियां सम्मान की हकदार हैं, उन्हें पूरा मान सम्मान मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि हमारी बेटियां पूनम चौहान से प्रेरणा लेकर देश की सेवा में हमेशा आगे आएं।
अपने माता पिता अपने स्वर्गीय ताऊ जी श्री अंतराम जी और उन्हीं को देना समस्त परिवारजनों को देना चाहूँगी।
और दूसरी बेटियों के लिए क्या शिक्षा देना चाहोगे?
मैं यही कहना चाहूँगी कि पढ़ के अपने सपनों को साकार करें। कोई भी सपना ऐसा नहीं है जो पूरा नहीं हो सकता। बस आपको निरंतर मेहनत करने की ज़रूरत है।
तो सरकार के लिए भी कोई
सरकार से यही अनुरोध है कि जो बेटी जिनके जिन बेटियों के माँ बाप उनको नहीं अच्छी शिक्षा दे सकते उनका सहयोग बढ़ाएँ और उन्हें मदद करें अपने सपने पूर्ण करने के लिए।
तो उन माओ के लिए भी कोई शिक्षा देना चाहोगी जो अपनी बेटियों को कोख में मरवाने की ज़्यादातर कोशिश करती हैं, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगी कि बेटे बेटियों में फ़र्क ना करें। बेटियाँ किसी से कम नहीं है। अगर उन्हें सही शिक्षा दी जाए और उनका साथ दिया जाए तो वो अपने आप को उनका नाम वो भी उतना ही रोशन कर सकती हैं जितना बेटे करते हैं।